जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा a man spend 40% of his monthly income on food, food पे 40% खर्च करता है and one third of the remaining, remaining on the transport. If he saves 4500 per month which is half, half of the money left after spending on food and transport, what is the monthly salary. यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि अगर उसने मानी कि उसकी जो सैलरी थी वो कितनी थी, सौ रुपये थी, तो उसमें से वो 40% यानी 40 रुपीज़, 40% निकालेंगे तो 40 रुपीज़ जो खर्च करेगा वो खर्च करेगा फूड पर। तो इसका मतलब है 100 में से 40 फूड पे खर्च कर दिया तो रिमेनिंग उसको कितना बचा आपका, 60 रुपीज़ बचा। अब क्या कह रहा है एग्जामिनर, 40 ऑन फूड पे करता है and one third of the remaining on the transport. जो इसका बचा हुआ पार्ट है 60%, इसका 1/3 जो करता है वो ट्रांसपोर्ट पे खर्च करता है, यानी 1/3 निकालेंगे तो 20 रुपीज़। तो ये 20 रुपीज़ जो है वो किस पे खर्च करता है आपका, ट्रांसपोर्ट पे खर्च करता है। फिर उसने कहा which is half of the money left after, after on food and transport. क्या कहा उसने कि जो 4500 रुपीज़ हैं, ये 4500 रुपीज़ जो हैं वो क्या है कि इसकी टोटल जो, आ, टोटल जो एक्सपेंस है मतलब 60 रुपीज़ और जो टोटल इनकम मैंने एज्यूम की उसका डिफरेंस 40 रुपीज़ उसके हाफ के बराबर है। तो इसका मतलब इसका हाफ करें तो 20 रुपीज़, ये 20 के बराबर होगा। तो आप इस जीरो से जीरो काट सकते हो, तो दो से काटेंगे तो कितना आएगा आपका, दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो पंजे दस। यानी कि अगर मैं इसे टू टू फाइव से ट्वेंटी को टू टू फाइव से मल्टीप्लाई करूँ तो मेरे पास ये वैल्यू आ जाएगी। इसी को आप डायरेक्ट इससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि आपके पास 225 और डबल जीरो जो अमाउंट आएगा वो उसकी इनकम आएगी, मंथली इनकम, यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार फिर देख लेते हैं कि एग्जामिनर ने क्या कहा। एग्जामिनर ने कहा इस क्वेश्चन में कि यदि उसकी सैलरी 100 रुपये है तो वो उसमें से 40% यानी 40 रुपीज़ तो फूड पे खर्च करता है। फिर कहा उसने उसके बाद जो अमाउंट बचता है उस अमाउंट का 1/3 यानी 60 रुपीज़ जो बचा हुआ अमाउंट था उसका 1/3 वो ट्रांसपोर्ट पे खर्च करता है। तो टोटल जो उसने खर्च कर दिया कितना अपनी इनकम का 60 रुपये खर्च कर दिया। अब 60 रुपये खर्च कर दिया तो 100 और 60 इसका डिफरेंट आया 40 रुपये। फिर एग्जामिनर ने कहा है कि उसने जो है 4500 रुपीज़ सेव किए है, बट वो सेव क्या है, जो उसके एक्सपेंस और उसकी इनकम के बीच का डिफरेंस है उसका हाफ है। तो इसकी इनकम 100 रुपये थी और उनका जो एक्सपेंस था वो 60 रुपीज़ था, तो दोनों का डिफरेंस क्या था 40 रुपीज़ सेविंग है। इसका अगर मैं हाफ करूं तो ये आ रहा है 20, बट एक्चुअली में है कितना मेरे पास 4500। तो इसको 4500 बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इस नंबर को इससे डिवाइड कर दीजिए, जो नंबर आएगा उससे आप अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वो यही नंबर आएगा जिससे आपने इसको मल्टीप्लाई किया, उसी से आप डायरेक्ट एज्यूमिंग वैल्यू को मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपको आपकी इनकम मिल जाएगी। यानी कि ऑप्शन जो बी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।